तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने किसी भी गाने में अपना फ़ोटो और अपना नाम कैसे डाल सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि किसी भी सॉन्ग में मेरा नाम हो या मेरा फ़ोटो हो तो दोस्तों आप कैसे बना सकते हैं। तो अगर आप भी बनाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देखते रहिएगा। दोस्तों मेरा नाम है रविशंकर पाठक और आप देख रहे हैं माई प्राइमरी सॉल्यूशन। दोस्तों सबसे पहले तो आपको जाना होगा प्ले स्टोर में, और प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको एक एप्लीकेशन मिलेगा जिसका नाम है audio M P three cutter mix converter and ringtone maker. दोस्तों इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इसको सीधा ओपन कर देना है। ओपन करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको टैग एडिटर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी गाने होंगे यहाँ पर शो होंगे। तो दोस्तों इनमें से आपको अपना गाना सेलेक्ट करना है जिस पर आपको apna photo लगाना है और अपना नाम डालना है। तो चलिए मैं ये गाना सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर टाइटल है, तो टाइटल में आप कुछ चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं, और अगर नहीं चेंज करना चाहते हैं तो इसको सेम रहने दीजिए, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर आर्टिस्ट है, तो यहाँ पर आप अपना नाम डाल सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों एल्बम है, तो एल्बम में भी आप अपना नाम डाल सकते हैं। तो जो भी आप नाम डालना चाहते हैं आप यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कंपोजर है, तो यहाँ पर डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो छोड़ दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है एल्बम आर्ट का। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर मेरा आर्ट पहले से ही लगा हुआ है, किसी भी गाने में अपना फ़ोटो कैसे डालें, ठीक है। तो इसको डिलीट कर दीजिए। और देखिए यहाँ पर आपको फ़ोटो का एक सिंबल दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए, ठीक है। और आप अपने गैलरी आप अपना फ़ोटो सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए मैंने अपना फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको क्या करना है, नीचे देखिए एक सेव का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। अब देखिए यह गाना हमारे फोल्डर में सेव हो चुका है। तो चलिए इसको देख लेते हैं कि यह कहाँ सेव हुआ है। तो उसके लिए आपको जाना होगा फाइल मैनेजर में, और फाइल मैनेजर में जाने के बाद आप यहाँ जाइए ऑडियो एडिटर कटर में और देखिए यहाँ पर आपको आपका गाना मिल जाएगा, ठीक है।
तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर दोस्तों आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आने वाली नेक्स्ट वीडियो के लिए। और दोस्तों अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लीजिए रेड वाले बटन पर क्लिक करके। Thank you for watching, thank you so much.